नमस्कार, मेरा नाम Nimil Tiwari है और मैं आप सभी का ACHIEVERS ICS academy के इस यूट्यूब चैनल में हार्दिक स्वागत करता हूं। आशा करता हूं कि आप सभी कुशल मंगल होंगे। तो पिछले पिछले दो वीडियो में मैंने आपको दर्शन शास्त्र पढ़ाया था और दर्शन शास्त्र के न्याय दर्शन से मैंने आपको परिचित कराया था। पहले वीडियो मैंने न्याय दर्शन का इंट्रोडक्शन दिया था और दूसरे वीडियो में न्याय दर्शन के प्रमा और अप्रमा संबंधित मैंने आपको जानकारी दिया था और मैंने कोशिश किया कि प्रमा और अप्रमा से आप अच्छे से क्या हो जाए तो परिचित हो जाए। आज का जो मेरा वीडियो है वो न्याय दर्शन पर ही आधारित है और आज के वीडियो में हम न्याय दर्शन के कार्य कारण सिद्धांत का चर्चा करेंगे। अगर मैं न्याय दर्शन के कार्य कारण सिद्धांत के बारे में बात कर रहा हूं तो ध्यान दीजिएगा, न्याय दर्शन के कार्य कारण सिद्धांत को हम असत्य कार्यवाद कहते हैं। मतलब आज का जो हमारा टॉपिक है वो असत्य कार्यवाद है। तो असत्य कार्यवाद आप देख सकते हो कि आपकी सीजीपीएससी मुख्य परीक्षा के जो पेपर सिक्स है, पेपर सिक्स का जो पहला पार्ट है वो हमें भले भांति मालूम है कि वो क्या है तो दर्शन शास्त्र है। और उसी दर्शन शास्त्र में जो न्याय दर्शन है उसमें हम तीन टॉपिक हमको कवर करना है, एक प्रमा और एक अप्रमा जो कि हमने कर चुका है, और जो हमारा जो टॉपिक बचा है वो क्या है तो सत्य कार्यवाद। और यही जो असत्य कार्यवाद है ये न्याय दर्शन का कार्य कारण सिद्धांत है। तो असत्य कार्यवाद को समझने से पहले थोड़ा सा हमको जानकारी लेना होगा कार्य कारण सिद्धांत क्या होता है। ध्यान दीजिएगा, हमारे जितने भी जो भारतीय दर्शन है उन सभी भारतीय दर्शनों में कार्य कारण सिद्धांत है। मतलब अधिकांश भारतीय दर्शन में कार्य कारण सिद्धांत होता है। कार्य कारण सिद्धांत हर एक दर्शन में क्यों दिखता है? क्योंकि ऐसा कहा जाता है कि जो कार्य कारण नियम है, जो कार्य कारण सिद्धांत होता है वो स्वयं सिद्ध है, वो सेल्फ एविडेंट है। तो उसके सेल्फ एविडेंस होने के कारण हर एक दर्शन में आपको कार्य कारण सिद्धांत दिख जाता है। कई कई जगह इसको प्रकृति का नियम भी माना जाता है। तो उसी प्रकार से हमारे न्याय दर्शन और न्याय दर्शन का जो पूरक दर्शन वैशेषिक दर्शन है, उन दोनों में हमें कार्य कारण सिद्धांत दिखता है और उस कार्य कारण सिद्धांत को हम असत्य कार्यवाद कहते हैं। ये जो असत्य कार्यवाद है, ये असत्य कार्यवाद विरोधी विचारधारा है सत्य कार्यवाद का। आगे चलकर हम सत्य कार्यवाद पढ़ेंगे, वो हम तब पढ़ेंगे जब हम सांख्य दर्शन पढ़ेंगे और उसका जो पूरक दर्शन योग की बात करेंगे। तो सांख्य दर्शन का जो कार्य कारण सिद्धांत है वो क्या है तो सत्य कार्यवाद, और सत्य कार्यवाद असत्य कार्यवाद का विरोधी है। उसी प्रकार से असत्य कार्यवाद विरोधात्मक विचारधारा है किसका? सत्य कार्यवाद का। हालांकि बौद्ध धर्म और जैन धर्म या बौद्ध दर्शन और जैन दर्शन में भी आपको कार्य कारण सिद्धांत दिखता है। बौद्ध दर्शन के कार्य कारण सिद्धांत को हम प्रतीत्य समुत्पाद कहते हैं। प्रतीत्य समुत्पाद के अलावा क्षणिकवाद भी कहा जाता है।
वहीं जो जैन दर्शन है, जैन दर्शन में जो जैन दर्शन का जो कार्य कारण सिद्धांत है उसको हम सद असत कार्यवाद कहते हैं। देखिए आज का जो हमारा टॉपिक है वो न्याय दर्शन में है, और अगर हम न्याय दर्शन की हम बात कर रहे हैं और प्रकृति के नियम की हम बात कर रहे हैं और कार्य कारण सिद्धांत की हम बात कर रहे हैं तो हमको पढ़ना होगा क्या? असत्य कार्यवाद। तो यहाँ से हम शुरुआत करते हैं हमारा आज का टॉपिक। तो जैसे कि मैंने आपको कहा कि जो असत्य कार्यवाद है वो न्याय दर्शन का कार्य कारण सिद्धांत है, cause and cause and effect theory है। और ये जो कॉज एंड इफेक्ट थ्योरी में अगर मैं असत्य कार्यवाद की बात करूं तो एक काम करते हैं, सबसे पहले हम इस असत्य कार्यवाद जो शब्द है उसको समझने की कोशिश करते हैं। जब मैं इस शब्द का संधि विच्छेद करता हूं तो मुझे क्या मिलता है? असत्य धन कार्य धन वाद। जब हम इसको हम सिंथेसाइज करेंगे तो क्या हमें क्या मिलेगा? असत्य धन कार्य धन वाद। अब देखो असत्य जो क्या है, अ धन सत्य, अ मतलब आ, नहीं, नॉन, सत्य मतलब एग्जिस्टेंस, रियलिटी, प्रेजेंस, उपस्थित। तो मतलब जिसकी उपस्थिति है, जिसकी सृष्टि है, जो है, मतलब जो प्रेजेंट है, वही क्या है तो सत्य है। और अगर मैं असत्य बोल रहा हूं मतलब उसकी उपस्थिति नहीं है। मतलब अगर मैं इस कमरे में हूं तो कमरे में मैं उपस्थित हूं, तो ये क्या है? सत्य है। अगर मेरी प्रेजेंस इस कमरे में नहीं है तो ये क्या हो जाएगा? असत्य होगा। तो असत्य का मतलब यहां पर क्या होता है? नॉन एग्जिस्टेंस, एब्सेंट। तो नॉन एग्जिस्टेंस, एब्सेंट मतलब अनुपस्थित, मतलब उपस्थित नहीं को हम यहां पर क्या बोलते हैं तो असत्य बोलते हैं। और वही जो कार्य है, तो कार्य मतलब हमारा क्या है तो इफेक्ट है, जो हम कर्म कर रहे हैं, जिस जो जो प्रोडक्शन है, जो उत्पाद है, जो सृष्टि है, जो निर्माण है, वही क्या है तो कार्य है। तो कार्य यहाँ पर क्या है तो इफेक्ट है। तो असत्य मतलब क्या हुआ? नॉन एग्जिस्टेंस। असत्य मतलब क्या हुआ? उपस्थित नहीं। कार्य मतलब क्या हुआ? हमारा कर्म। और वाद यहाँ पर क्या है तो सिद्धांत है। वाद मतलब क्या है तो डॉक्ट्रिन है, विचारधारा है। तो इस प्रकार से ये क्या है? असत्य कार्यवाद। तो असत्य कार्यवाद का संधि विच्छेद करके इस शब्द को समझने की हमने यहाँ पर क्या की तो कोशिश की। अब इस विचारधारा को क्या कहा जाता है, ये है क्या, इसको हम समझने के अब यहाँ पर क्या करेंगे तो प्रयास करेंगे। न्याय दर्शन में जो असत्य कार्यवाद है, असत्य कार्यवाद को अगर आप समझोगे तो इसमें यह बताया जाता है कि जो कार्य है वो कारण में पहले से निहित नहीं होता। एक्चुअली जो हम कार्य कारण सिद्धांत हम जो पढ़ते हैं तो सभी कार्य कारण सिद्धांत में क्या बोला जाता है कि संसार में जितने भी जो कार्य है उन सभी का अपना क्या है तो कारण है।
मान लीजिए संसार में एक कार्य आपको जो दुख दिखता है, जो हम सभी क्या दुखी हैं, तो दुख का एक कारण है और दुख का कारण क्या है? तो तृष्णा है, अहंकार है, अविद्या है, तो कुछ भी आप ले सकते हो, वो सभी क्या है? दुख का कारण है। तो तृष्णा, अहंकार, अविद्या, इसका कार्य क्या है? तो दुख को लेके आना। या आप सामान्य जानकारी ऐसे ले लो, जैसे आप देख सकते हो कि वर्षा होता है, तो वर्षा एक कार्य है और वर्षा कार्य का जो कारण है वो क्या है? तो बादल, काले बादल का छा जाना। तो काले बादल का जो छाना है तो वो एक कारण बन जाता है किसका? कार्य का। तो बादल है, बादल क्या है? तो कारण है किसका? वर्षा का। तो वर्षा क्या है? कार्य है किसका? बादल का। वही अगर आप बाहर निकलते हो और आप देखते हो कि आपको जो सड़क है या जो मैदान है वो आपको गीला नजर आ रहा है, तो गीला जो मैदान है वो कार्य है और इस कार्य का कारण क्या होगा? तो वर्षा होगा। मतलब प्रकृति में आपको जो कुछ भी आपको दिखता है, जो भी जो आपको वस्तु आपको नजर आती है, उन सभी वस्तु का कोई ना कोई क्या है? तो कारण है। और इसी सिद्धांत को हम क्या बोलते हैं? कार्य कारण सिद्धांत। लेकिन न्याय दर्शन में इस कार्य कारण सिद्धांत को असत्य कार्यवाद कहा गया है। और इसमें यह बताया जा रहा है कि जो कार्य है, कार्य जो है वो पहले से कारण में निहित नहीं है, कार्य कारण में पहले से उपस्थित नहीं होता। जो कार्य होता है वो कारण से उत्पन्न कोई नई रचना होती है। मतलब जो कार्य है वो पहले से निहित नहीं है किसमें? कारण में। जो कार्य है वो नई रचना है, वो नई सृष्टि है, वो एक नई वस्तु का क्या है? तो शुरुआत है, उसका आरंभ है। तो नए नई सृष्टि का आरंभ हुआ, कार्य एक नया आरंभ है। इसीलिए इस विचारधारा को आरंभवाद भी कहा जाता है। इसको हम ऐसे समझ सकते हैं जैसे कि एक मटका है, एक घड़ा है। घड़ा जो है वो एक कार्य है और घड़ा नामक कार्य का जो कारण है वो एक कुम्हार है और मिट्टी है। मिट्टी और कुम्हार के संयोग से ही निर्माण हुआ किसका? मटका का। तो मटका का कारण क्या है? मिट्टी है और कुम्हार है। और कुम्हार और मिट्टी का कार्य क्या हुआ? मटका का निर्माण करना। तो यहां पर असत्य कार्यवाद में क्या बोला जा रहा है कि जो मटका है ना, वो मटका पहले से निहित नहीं है, वो पहले से उपस्थित नहीं था किसमें? मिट्टी में या कुम्हार में। जो मटका है वो एक नई खोज है, जो मटका है वो एक नया कार्य है, नई रचना है। और इस रचना का रचनाकार कौन है? तो मिट्टी और वो कुम्हार है।
तो और इसी को हम क्या बोलते हैं? असत्य कार्यवाद। मतलब मतलब एक नई खोज की शुरुआत हुई, एक नई खोज का आरंभ हुआ, इसलिए तो इस विचारधारा को हम और क्या बोलते हैं? तो आरंभवाद बोलते हैं। वही जब हम जब सांख्य दर्शन पढ़ेंगे तो सांख्य दर्शन में हम सत्य कार्यवाद पढ़ेंगे और सत्य कार्यवाद जो है वो विरोधी दर्शन है, विरोधी विचारधारा है, विरोधी सिद्धांत है असत्य कार्यवाद का। सांख्य दर्शन के अनुसार कार्य कारण में पहले से ही उपस्थित है। कार्य कोई नवीन उत्पाद नहीं होता, कोई नवीन सृष्टि नहीं है, कोई नवीन रचना नहीं है। मिट्टी और कुम्हार का कार्य अगर मटका है तो मिट्टी और कुम्हार में मटका पहले से ही उपस्थित रहता है, मटका कोई नवीन सृष्टि नहीं है। ये कहता कौन है? सांख्य दर्शन। इसलिए तो उसकी विचारधारा को हम क्या बोलते हैं? सत्यकार्यवाद। इसको आप एक सामान्य भाषा में मैं ऐसे समझ लूं, सांख्य दर्शन में एक उदाहरण के तौर पर हम एक, एक उदाहरण लेते हैं हम सरसों का तेल का। सांख्य दर्शन ये बोलता है कि सरसों का तेल एक कार्य है और सरसों के तेल जो कार्य है उसका कारण कौन है? तो उसका कारण सरसों है। तो जो तेल है ना, वो तेल पहले से ही उपस्थित था किसमें? सरसों में। तभी तो सरसों से क्या निकला? तेल निकला। तो वो जो विचारधारा है, वो जो सिद्धांत है, वो क्या है? तो सत्य कार्यवाद सिद्धांत है। तो वो हम तब पढ़ेंगे जब हम सांख्य दर्शन को पढ़ेंगे। आज हमको पढ़ना क्या है? तो असत्य कार्यवाद न्याय दर्शन के कार्य कारण सिद्धांत को पढ़ना है। ठीक है, चलिए अब ध्यान दीजिएगा। अगर मैं न्याय दर्शन के असत्य कार्यवाद की बात करता हूं, चर्चा करता हूं, तो मतलब मैं कार्य कारण सिद्धांत का चर्चा करता हूं। और कार्य कारण सिद्धांत को समझने के लिए आपको ये जानना होगा कि एक कार्य है और कार्य का अपना क्या है, तो कारण होता है। तो ध्यान दीजिएगा, सभी दर्शन में और खासकर न्याय दर्शन में कारण के तीन प्रकार बताए गए हैं। तीन प्रकार के कारण होते हैं। पहला कारण क्या है? तो उपादान कारण। दूसरा क्या है? तो असमवाय कारण। अस-, असमवाय कारण के बाद जो तीसरा कारण है उसको हम क्या बोलते हैं? तो निमित्त कारण। तो इस प्रकार से जो कारण है, तो कारणों की जो संख्या है वो कितनी है? तीन है। क्या क्या? उपादान कारण और असमवाय कारण और निमित्त कारण। अब ध्यान दीजिए, तो इसमें जो उपादान कारण है, उपादान कारण को समवायी कारण भी कहा जाता है। मतलब उपादान कारण का एक और नाम क्या है? तो उपादान कारण का एक और नाम समवायी कारण है।
तो हमको ये तीनों को अलग-अलग से समझना जरूरी होगा, तभी तो हम कारण को समझेंगे। ध्यान दीजिएगा, जितने भी जो जो कार्य कारण सिद्धांत है, सभी कार्य कारण सिद्धांत का जो आधार है वो क्या बनता है, तो कारण बनता है। इसीलिए कार्य कारण सिद्धांत को कभी-कभी हम कारणवाद या कारण का सिद्धांत भी कहते हैं। इसीलिए तो यहाँ पर कारण के प्रकार को समझना क्या है, जरूरी है। और न्याय दर्शन में तीन प्रकार के कारण माने गए हैं, और वो क्या है, तो उपादान कारण, असमवायी कारण और निमित्त कारण। अब यहाँ पर जो उपादान कारण है, तो ध्यान दीजिएगा, जो उपादान कारण है वो उस द्रव्य को कहा जाता है जिसके द्वारा कार्य का निर्माण होता है। मतलब जिसके द्वारा कार्य का निर्माण होता है उसी को तो हम क्या बोलते हैं, तो उपादान कारण। और उपादान कारण का एक और नाम क्या है, तो समवाय क्या कारण। तो समवायी कारण को समझने से पहले आपको समवाय शब्द को समझना होगा। समवाय मतलब क्या होता है, तो इनहेरेंस। मतलब इनहेरेंस मतलब क्या है कि जो कार्य है, जो कारण है, कारण से जो कार्य की उत्पत्ति हो रही है, जो कारण से जो कार्य की जो उत्पत्ति हो रही है, और कारण में अगर मैं उपादान कारण की बात करता हूं तो उपादान मतलब आप समझ जाइए वो कार्य की सामग्री है। जैसे मिट्टी क्या है, मिट्टी जो है वो घड़ा या मटका का क्या है, तो सामग्री है। तो कार्य की सामग्री को हम क्या बोलते हैं, तो उपादान कारण बोलते हैं। तो ये जो उपादान कारण है, इस उपादान कारण में हमेशा एक संबंध हम देखते हैं जिसको हम क्या बोलते हैं, समवाय संबंध। समवाय संबंध मतलब एक, एक नियत संबंध होता है, एक निश्चित संबंध होता है, एक आवश्यक संबंध होता है। मतलब अगर दो वस्तु मैंने देखा, एक मिट्टी और एक मटका, मिट्टी और मटका इन दोनों में समवाय संबंध दिखता है। मिट्टी, मिट्टी और मटका में समवाय संबंध कैसे दिख रहा है? क्योंकि अगर मिट्टी नहीं होगा तो मटका का जो मटका है वो कभी भी जन्म नहीं ले सकता, मटका का निर्माण नहीं हो सकता। मतलब जो मटका है वो पूर्णतः निर्भर है किसके प्रेजेंस में, मिट्टी के। जैसे आप ले लो क्या, एक टेबल ले लो, तो टेबल और लकड़ी का जो संबंध है वो भी क्या है, तो समवाय संबंध है। मतलब बिना, बिना लकड़ी के अस्तित्व में टेबल का अस्तित्व नहीं हो सकता। तो इस प्रकार से यहाँ ये कहा जा रहा है कि जो कार्य और कारण है, जो उपादान कारण है और जो कार्य है, उन दोनों के बीच में एक क्या होगा, एक समवाय संबंध होगा। मतलब एक नियत संबंध होगा, एक निश्चित संबंध होगा, एक आवश्यक संबंध होगा।
मतलब वो होना ही है, वो संबंध होगा ही होगा। जैसे हमारा जो शरीर है, हमारा शरीर अगर काम कर रहा है तो उस, उसकी, उसके पीछे एक रीज़न क्या है? हमारा हट का होना, हमारा दिल का होना, हमारा हृदय का होना। हृदय के कारण ही हम क्या कर रहे हैं, तो जी रहे हैं। तो हृदय हमारा शरीर का एक क्या है तो समवाय कार, समवाय संबंध है। इसीलिए उपादान कारण को हम समवायी कारण भी कहते हैं। समवायी मतलब आप समझ जाइए, जो नियत हो, जो निश्चित हो, जो आवश्यक हो। मतलब, मतलब अगर मटका का निर्माण करना है तो मटका के लिए आवश्यक वस्तु क्या है? तो मिट्टी है। मटका लकड़ी से नहीं बन सकता, मटका का निर्माण तो मिट्टी से ही होगा। तो मिट्टी और मटका के बीच में एक निश्चित, एक नियति, एक नियत संबंध है। तो इसी नियत संबंध को हम क्या बोलते हैं? समवाय संबंध। और इसी कारण से उपादान कारण को हम क्या बोल देते हैं? समवायी कारण बोल देते हैं। तो ये क्या होता है आपका समवाय कारण। ठीक है, तो अब ये बोल सकते हो कि जो उपादान कारण है उसे समवाय कारण भी कहा जाता है। और उपादान कारण वह द्रव्य होता है जिसके, जिससे कार्य उत्पन्न किया जाता है। एक साधारण भाषा में मैं ये बोलना चाहूँगा कि आप अपने, अपने आंसर राइटिंग में ये लिखिएगा कि जो उपादान कारण है वो कार्य की सामग्री है, वो इंग्रेडिएंट है किसका, किसका? तो इफेक्ट का। तो जो इफेक्ट का जो इंग्रेडिएंट है, कार्य का जो सामग्री है, वही हमारा क्या है तो उपादान कारण। तो उपादान वह कारण है जो हमेशा कार्य में उपस्थित रहता है। और क्योंकि कारण से इस द्रव्य का निश्चित, नियत और आवश्यक संबंध होता है, इसीलिए इस कारण को हम समवायी कारण भी कहते हैं। मतलब कभी अगर आपको मेंस में ये पूछा कि उपादान कारण को समवायी कारण क्यों कहा जाता है, तो आप ऐसा आंसर राइटिंग कर सकते हो। ठीक है, तो ये क्या था आपका उपादान कारण, जो कार्य की क्या है तो कार्य की वो क्या है तो सामग्री है। अब आगे हम बढ़ जाते हैं। अगला हम क्या था तो असमवायी कारण। तो ध्यान दीजिए असमवायी कारण क्या है, तो असमवायी कारण एक गुण है, एक कर्म है। असमवायी कारण को कर्म कहा जाता है। ये वो कर्म है जो उपादान कारण में हमेशा संवेत रहता है। ये उपादान कारण में संवेत रहकर कार्य की उत्पत्ति में सहायक होता है। मतलब ये जो उपादान कारण का सहायक होता है क्या, तो असमवायी कारण।
जैसे असमवायी कारण को आप ऐसे समझिए, जैसे मैं बताया था समवाय संबंध। समवाय संबंध क्या है? तो एक आवश्यक संबंध है जो होगा ही होगा। वैसे एक होता है, एक होता है संयोग संबंध। संयोग संबंध आकस्मिक संबंध होता है जो अचानक से संबंध स्थापित कर देता है, तो वो भी जरूरी है। जैसे मिट्टी से अगर मेरे को मटका बनाना है तो मिट्टी से मटका का निर्माण तो तभी होगा जब मिट्टी के एक एक कण आपस में संयोग होंगे, आपस में मिलेंगे। तो जब वो आपस में मिलेंगे तभी तो जाकर एक मटके का क्या होगा, निर्माण होगा। तो वो जो संयोग होना, जो आपस में जो हर एक कणों का मिलना जो है, वो एक संबंध यहाँ स्थापित कर रहा है, कौन सा? संयोग संबंध। और यही एक कारण बन जाता है जो कि सहायक होता है कार्य के लिए, किसका? कारण का। और इसको हम क्या बोलते हैं? तो असमवायी कारण। तो एक सामान्य भाषा में आप ये लिखना कि असमवायी कारण उस गुण या कर्म को कहते हैं जो उपादान कारण में संवेत रहकर कार्य की उत्पत्ति में सहायक होता है। उदाहरण में आप ले सकते हो कि कपड़ों का निर्माण सूतों के संयोग से होता है। यही, यही सूतों का संयोग कपड़ों का असमवायी कारण है। तो इस प्रकार से क्या हुआ? असमवायी कारण। अगला क्या है? तो निमित्त कारण। निमित्त शब्द से आप समझ जाओ, निमित्त मतलब निर्माण, मतलब जो निर्माण करने की जो शक्ति है, जो निर्माण करने की जो शक्ति प्रदान कर रहा है वही कारण क्या है? तो निमित्त कारण। जैसे मिट्टी खुद से तो मटका नहीं बना सकता, मिट्टी में मटका बनाने के लिए जो शक्ति प्रदान कर रहा है वो कौन है? कुम्हार है। तो जो वो कुम्हार जो है वो ही एक्चुअल में क्या है? तो निर्माता है। तो निमित्त कारण मतलब निर्माता होता है, और निर्माता मतलब जो शक्ति का प्रयोग करता है। तो कार्य करने की जो शक्ति है, जो कार्य करने की जो शक्ति है, वही जो कार, वही जो कारण है, उसको हम क्या बोलेंगे? निमित्त कारण। तो मटका मान लो मैंने हमेशा उदाहरण लिया है और फिलोसफी में मटका ही उदाहरण लोगे तो मटका अगर उदाहरण है, मटका एक कार्य है, तो मटका कार्य का कारण क्या होगा? मिट्टी और कुम्हार। जो मिट्टी है वो उपादान कारण होगा क्योंकि मिट्टी कार्य की सामग्री है, और वहीं जो कुम्हार है वो निमित्त कारण होगा क्योंकि जो कुम्हार है वो निर्माण की शक्ति है। तो निर्माण की शक्ति को हम क्या बोलेंगे? निमित्त कारण। और वहीं जो मिट्टी के एक एक कण आपस में संयोग हुए उसको हम क्या बोलेंगे? तो असमवायी कारण। असमवायी कारण हमेशा आकस्मिक कारण होता है जो कि सहायक होता है उपादान कारण के लिए, ताकि वो नई सृष्टि का, नई वस्तु का, कार्य का क्या करे? तो रचना करे। तो इस प्रकार से ये कारण है। और न्याय दर्शन के अनुसार कारण के ये तीन क्या है? प्रकार है। क्या क्या? उपादान, दूसरा क्या? असमवायी, और तीसरा क्या? निमित्त कारण।
अब थोड़ा इसको हम आगे देख लेते हैं, ध्यान दीजिएगा। मैंने बोला कि भाई ये जो आपका सिद्धांत है, जो कार्य कारण सिद्धांत है, वो प्रकृति के नियम के अनुसार हर दर्शन में, हर एक दर्शन में उसको हम क्या बोलते हैं तो सेल्फ एविडेंट बोलते हैं, वो स्वयं से सिद्ध है और ये कारण पर ही आधारित है, इसीलिए इसको कारणवाद सिद्धांत भी कहते हैं। तो इस सिद्धांत को समझने के लिए, असत्कार्यवाद को और समझने के लिए बहुत जरूरी है हमें कारण की विशेषताओं को समझना।
तो यहाँ से कारण का हम स्वरूप और विशेषताएं को देखते हैं। तो ध्यान दीजिएगा, जो न्याय दर्शन है, न्याय और वैशेषिक दर्शन दोनों के अनुसार कारण में बहुत सारे विशेषताएं पाई जाती है। उन विशेषताओं में जो प्रमुख विशेषताएं हैं उसमें पहला क्या है तो कारण है। जो कारण कार्य का पूर्ववर्ती होता है, पूर्ववर्ती मतलब एंटीसीडेंट होता है। इसका मतलब ये है कि कारण का अस्तित्व कार्य के अस्तित्व से पहले होता है। मतलब कोई भी जो कार्य है उस कार्य से पहले क्या रहेगा तो कारण का होना अनिवार्य है। अगर कार्य से पहले कारण नहीं होगा तो कभी भी कोई कार्य नया जन्म नहीं ले सकता, नई रचना संभव नहीं है। इसलिए हम ये बोल सकते हैं कि कारण का अस्तित्व कार्य के अस्तित्व से पहले होता है। इसीलिए न्याय वैशेषिक दर्शन के अनुसार कारण का जो पहला विशेषता ये है कि कारण कार्य का पूर्ववर्ती होता है। ठीक है, तो यहाँ पर जो कारण है, जो कॉज है, वो एंटीसीडेंट है किसका, तो, तो इफेक्ट का। जैसे जो घड़ा अगर कार्य है, तो घड़ा अगर कार्य है तो घड़ा कार्य कार्य के लिए पहले मिट्टी का होना क्या है, अनिवार्य है। अगर मिट्टी होगा ही नहीं तो घड़ा का निर्माण नहीं हो सकता। मतलब अगर आप बोलोगे कि मुझे घड़ा बनाना है और मिट्टी है ही नहीं, लकड़ी है, तो लकड़ी का तो आप घड़ा नहीं बना सकते। घड़े के लिए बहुत इंपॉर्टेंट क्या है तो मिट्टी है, तो मिट्टी का वहाँ होना क्या है तो अनिवार्य है। तो ये क्या था आपका पहला विशेषता है, ये पहला उसका स्वरूप था। दूसरा जो विशेषता वो क्या है तो ये है कि जो कारण है, कारण कार्य का नियत पूर्ववर्ती होता है। नियत पूर्ववर्ती मतलब इनवेरिएबल एंटीसीडेंट होता है, यानी कारण कार्य से पूर्व हमेशा उपस्थित रहता है। मतलब अगर आप मटका बोल रहे हो तो मटका का अस्तित्व हो ही नहीं सकता अगर वहां मिट्टी ना हो। वर्षा का अस्तित्व हो ही नहीं सकता अगर आसमान में बादल ना हो। तो इसीलिए मैंने यहाँ पर क्या बोला कि जो कॉज है वो इफेक्ट का इनवेरिएबल, तो वो क्या है तो इनवेरिएबल
एंटीसीडेंट होता है। तो कारण कार्य का नियत पूर्ववर्ती होता है। आगे हम देखेंगे जो कारण और जो कारण का जो तीसरा विशेषता वो क्या है। तो कारण का जो तीसरा विशेषता है वो ये है कि कारण में तात्कालिकता पाई गई है। तात्कालिकता मतलब इमीडिएसी, अर्थात कारण कार्य के लिए उत्तरदायी होता है। कारण जो है वो रिस्पॉन्सिबल है किसका? कार्य का, जो कार्य से ठीक पहले उपलब्ध रहता है। कारण और कार्य के बीच कोई अन्य उपस्थित नहीं रहता। मतलब अगर कारण है, कारण हमेशा कार्य के से पहले रहेगा और कारण का जो रिस्पॉन्सिबिलिटी है वो कार्य को जन्म देना है, और कार्य और कारण के बीच में कभी भी कोई अन्य वस्तु उपस्थित नहीं रहता। तो इस कारण हम बोलते हैं कि कारण का जो तीसरा विशेषता है क्या है, तो कारण में तात्कालिकता है। तो इस प्रकार से ये तीन विशेषता हमने देखा किसका? कारण का। पहला, कारण को पूर्ववर्ती माना गया है, दूसरा, कारण को नियत पूर्ववर्ती माना गया है, और तीसरा, कारण को कारण को तात्कालिकता माना गया है। किसके लिए? तो कार्य के लिए। तो ये तीन क्या थे आपके कारण के, ये तीन क्या थे? विशेषताएं थे। तो हमने कारण के देखा है, कारण के हमने स्वरूप को देखा, तो अब हम कार्य के स्वरूप को भी जान लेते हैं। ध्यान दीजिए, कार्य का स्वरूप, तो कार्य क्या है? कार्य प्राग भाव प्रतियोगी है। मतलब न्याय दर्शन में कार्य को डिफाइन करते हुए क्या बोला गया? जो कार्य प्राग भाव प्रतियोगी है। प्राग भाव प्रतियोगी मतलब क्या? कि जो कार्य है, कार्य प्राग मतलब पूर्व होता है, भाव मतलब अभाव, तो कार्य पूर्व अभाव का प्रतियोगी है। मतलब हमने पहले ही देखा Asatkaryavada में कि जो कार्य है वो कारण में उपस्थित नहीं है, मतलब कारण में कार्य पहले से निहित नहीं था, कारण में कार्य का अभाव था, तो पूर्व में कार्य का क्या है? अभाव है। प्रतियोगी मतलब क्या होता है? तो प्रतियोगी मतलब एक, यहाँ पर संकीर्ण शब्द में मैं आपको समझाना चाहता हूँ कि प्रतियोगी मतलब आप लीजिए क्या, नष्ट करने वाला। प्रतियोगी मतलब नष्ट करने वाला। तो पूर्व अभाव का नष्ट करने वाला क्या है? तो कार्य है। मतलब कार्य का पहले अभाव था, लेकिन अब आपको कार्य दिख रहा है, तो पूर्व में जो अभाव था अब वो क्या हो गया? आपके सामने आ गया। मतलब कार्य जो है वो प्राग भाव प्रतियोगी है। ये अपने दिमाग में रख लीजिए, ये आपके एग्जाम में आपको ये लिखना जरूरी है। अगर आपसे पूछा कि कार्य क्या है, कार्य का स्वरूप क्या है न्यायिक दर्शन के अनुसार, तो आपको लिखना है कि कार्य प्राग भाव प्रतियोगी है, अर्थात कार्य जो पूर्व में अभाव था उस वो जो, जो कार्य प्राग अभाव का क्या है, तो प्रतियोगी है। तो ध्यान दीजिए, कार्य जो है वो वस्तु होता है जो कारण द्वारा उत्पन्न होता है, ये तो हमको अच्छे समझ में आ चुका है। मैं बता कि कारण पूर्ववर्ती है किसका, कार्य का। तो ऑब्वियसली यहां पर क्या होगा कि जो कार्य होगा वो कारण का उत्तरवर्ती होगा। उत्पत्ति से पूर्व कार्य का अभाव होता है, इसीलिए तो कार्य पराग भाव का क्या है तो प्रतियोगी है। तो ये क्या था, कार्य का विशेषताएं थे या कार्य के आप इसको क्या मान लीजिए तो स्वरूप मान लीजिए। किसके अनुसार, न्याय दर्शन को के अनुसार। अब आपके आंसर राइटिंग में और क्या यहाँ पर क्वेश्चन आपसे पूछ सकता है, तो वो ये है कि न्याय दर्शन ने अपने असत्यकार्यवाद को प्रमाणिक कैसे किया। तो न्याय दर्शन न्यायिकों द्वारा असत्यकार्यवाद की सिद्धि के लिए जो तर्क दिए गए हैं वो तर्क वो तर्क होगा जिसमें उन्होंने सत्यकार्यवाद का क्या किया, खंडन किया। तो इसमें पहला क्या है, तो पहला यहाँ पर ये बोला जाता है कि यदि कार्य उत्पत्ति के पूर्व कारण में निहित नहीं रहता, अरे अगर मैं सत्यकार्यवाद बोल रहा हूँ तो, तो क्या मैं यहाँ क्या बोलूँगा कि यदि कार्य अपने कारण में पहले से ही उपस्थित रहता है तो कारण के जैसा दिखना चाहिए, परंतु कार्य कारण से भिन्न दिखाई देता है। जैसे मटका जो है वो मिट्टी से अलग दिखाई देता है। अगर सत्कार्यवाद ये बोल रहा है कि भाई मटका जो है वो पहले से ही निहित है किसमें, मिट्टी में, तो मटका का जो रूप है वो कैसा होना चाहिए, मिट्टी जैसा। लेकिन हमको वैसा दिखाई तो नहीं देता, वो तो हमको अलग दिखाई देता है। मटका अलग है, मटका का रूप अलग है, मिट्टी का रूप अलग है। तो जैसे मटका मिट्टी से भिन्न है, वैसे ही कार्य कारण से ही, सॉरी, कार्य पहले से ही कारण में उपस्थित नहीं हो सकता। तो ये क्या था, पहला खंडन था किसका, सत्कार्यवाद का, ताकि ये अपने आप को क्या करे तो सिद्ध कर पाए। दूसरा क्या, तो यदि कार्य पहले से ही कारण में विद्यमान रहता है तो कार्य की उत्पत्ति के लिए निमित्त कारण की आवश्यकता नहीं होती, परंतु कार्य बिना निमित्त कारण की उत्पन्न नहीं होता, अतः कार्य पहले से ही कारण में उपस्थित नहीं है, है ना। तो ये क्या हो गया इसका दूसरा खंड, खंडनात्मक पक्ष। तीसरा क्या है, यदि कार्य पहले से ही अपने कारण में उपस्थित होता तुम ऐसा क्यों बोलते हैं कि कार्य की उत्पत्ति हुई या मटका बन गया है, तो ये हमको सुनने को नहीं मिलना चाहिए। तो ऐसे कथन सुनने को मिलता है, अतः हम क्या, हम अतः कार्य पहले से कारण में उपस्थित नहीं है, मतलब हम क्या बोल रहे हैं कि मटका बन गया, तो मटका कोई एक नया वस्तु होगा ना। तो हम अगर हम ये बोल रहे हैं कि मटका पहले से उपस्थित किसमें, मिट्टी में, तो मिट्टी ही क्या है, मटका है, तो हम बोलते हैं मिट्टी बन गया। लेकिन हम बोल क्या रहे हैं कि मटका बन गया, तो नए कार्य की तो उत्पत्ति हो रही है ना, इसलिए यहाँ पर क्या बोला जा रहा है कि सत्कार्यवाद में का ये खंडन करते हुए यहाँ पर ये क्या बोलते हैं, तो कार्य पहले से कारण में उपस्थित नहीं होता। तो इसी प्रकार से आप मेरे से जुड़े रहिए। आशा करता हूँ कि ये वीडियो आपको अच्छे समझ में आया होगा और इस वीडियो के माध्यम से आप अपने आने वाले जो मुख्य परीक्षा है उसमें आप सही तरीके से असत्य कार्यवाद को परिभाषित कर पाओगे। और ध्यान दीजिएगा, आपके द्वारा जितना इस वीडियो को शेयर किया जाएगा, लाइक किया जाएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब किया जाएगा, ये मेरी मेहनत का एक बहुत बड़ा एक क्या होगा तो पुरस्कार होगा आपके तरफ से। तो इसी तो इसी प्रकार से आप मुझसे जुड़े रहिए। धन्यवाद।